Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपके साथ गेहूं के आटे के हलवे की recipe आपके साथ शेयर करने जा रही हूं। अगर आपको मेरी recipe ज़रा भी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, ढेर सारे कमेंट करें और इसे अपने फैमिली फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करें। आज के ये गेहूं के आटे की recipe आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। ये हलवा खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और इतना ज़्यादा फ़ायदा देता है कि हर कोई इस हलवे को बनाना चाहेगा और सर्दियों में आप इसे खासकर ज़रूर बनाएं, बहुत ही अच्छा लगता है और हमें बहुत ही सारी बीमारियों से बचाता है। शरीर में हम हड्डियों की कमी हो, कैल्शियम की कमी हो, बुढ़ापा देरी से आएगा अगर आप इस तरीके से ये हलवे को बना करके खाएंगे। तो चलिए बिना देरी किए हम शुरू करते हैं।
आज का बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा प्रोटीन विटामिन से भरपूर आटे का हलवा बनाने के लिए सबसे पहले गैस पर एक कढ़ाई रख देते हैं। गैस को ऑन करके हम इसमें डालेंगे तीन कप फूल मखाने। यहाँ पर हमें तीन कप फूल मखाने डाल के अच्छे से इनको थोड़ा सा ड्राई रोस्ट कर लेना है, यानी कि हमें इनको हल्का सा सेक लेना है। जब तक कि ये फूटने नहीं लग जाती तब तक हमें इनको अच्छे से सेकना है। कढ़ाई में मैंने अभी घी या तेल कुछ भी यूज नहीं किया है, वैसे ही हमें इनको हल्का सा सेकना है। जब तक कि ये अच्छे से सिक नहीं जाते सिक नहीं जाते तब तक हमें इनको अच्छे से चलाते रहना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हल्का सा मखाने का कलर चेंज हो गया है और अब आप देख सकते हैं अच्छे से ये फूटने लग गए हैं। तो बस हमें इतना ही करना है और सारे मखाने अच्छे से सिक के तैयार हो गए हैं। तो अब हम इनको एक प्लेट के अंदर निकाल लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे मखानों को हमें इस तरीके से सेक के तैयार करना है। इनको रख देते हैं साइड में। फिर से मैंने गैस पे रख दिया एक बर्तन, इसमें मैं डालूंगी एक कप गुड़। मैंने गुड़ को छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है, क्योंकि जब हम इस तरीके से गुड़ को कट करते हैं तो आसानी हो जाती है, हमारे काम फटाफट से हो जाते हैं। तो जितना मैंने गुड़ लिया है उतना ही हम पानी ले लेंगे। एक कप गुड़ के लिए मैंने एक ही कप पानी लिया है। अच्छे से दोनों चीज़ों को मिक्स करेंगे, बढ़िया से मेल्ट होने देते हैं दोनों को। और हमें इसकी कोई चाशनी वगैरह नहीं बनानी, बस गुड़ पानी के साथ अच्छे से मिल जाना चाहिए और छोटा सा भी टुकड़ा इसके अंदर नहीं रहना चाहिए। दोनों चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स हो जानी चाहिए, इतना हमें बस करना है। दो से तीन मिनट में गुड़ पानी के साथ अच्छे से मिक्स हो जाएगा, बस हमें उतना ही करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं पानी में एक बढ़िया सा उबाल आ गया है और आप देख सकते हैं गुड़ इसमें बिल्कुल भी नहीं बचा। बस थोड़ा सा और पका के हमें इसको कर देना है बंद। बस इतना ही हमें इसको रखना है, गैस को बंद कर देना है और इसको रख लेना है हमें साइड में। अब हम देख लेते हैं हमारे नेक्स्ट स्टेप।
यहाँ पर मैंने लिया है फिर से एक बर्तन और जो गुड़ और पानी को हमने मिक्स करके रखा है अच्छे से गर्म करके उसको हम एक छलनी लेके और इस वाले बाउल में डाल लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक दूसरे बर्तन में मैंने सारे मिक्स को डाल लिया है क्योंकि इसमें थोड़े बहुत बाल रहते हैं गुड़ के अंदर, वो अच्छे से पानी के साथ नहीं जाते तो हमें इसको छान लेना है जिससे कि साफ़ सुथरा पानी रहेगा। यहाँ पर हमारे मखाने भी ठंडे हो गए थे, मैंने उनको साइड में रख दिया था। तो अब हम क्या करेंगे, एक मिक्सी का ग्राइंडर जार ले लेंगे और इसमें हमें दो पार्ट में मखानों को ग्राइंड करना है क्योंकि छोटा जार है तो इसके अंदर सारे नहीं आते, इसलिए मैं दो पार्ट में इनको डिवाइड करके और इनको अच्छे से ग्राइंड कर लूँगी। यहाँ पर मैं ढक्कन बंद करके इसको बढ़िया से ग्राइंड कर लेती हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं मखाने को मैंने बढ़िया से ग्राइंड कर लिया है, हल्का दरदरा सा ही मैंने इनको पीसा है, ज़्यादा बारीक इनको नहीं करना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक बैच मेरा अच्छे से पिस गया है। मैंने यहाँ पर लिए एक थाली और सारे मिक्स को इसके अंदर डाल देते हैं, आप देख सकते हैं। अब हम दूसरा बैच भी इसके अंदर डाल देते हैं। थोड़े से मखाने और बचे थे तो सेकंड पार्ट भी मैंने इस जार के अंदर डाल दिया है। इसको भी ढक्कन बंद करके और हम बढ़िया से ग्राइंड कर लेते हैं। तो यहाँ पर मेरा दूसरा बैच भी अच्छे से ग्राइंड हो चुका है, आप देख सकते हैं। इस वाले बैच को भी हम फिर से जो थाली में मिक्स निकाल करके तैयार रखा था उसकी, उसी के साथ हम इसको भी डाल लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने मखाने को बढ़िया से पीस लिया था। अब हमने यहाँ पर एक कप लिए हैं, एक कप लिए हैं बादाम और ये वैसी बादाम है सूखी वाली, इनको मैंने पानी वगैरह में नहीं भिगोया, बस इनको भी हमें उसी जार के अंदर डाल के अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। आप इसके साथ काजू वगैरह भी डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने काजू नहीं डाली है, बस ओनली बादाम को ही दरदरा सा पीस लिया है। जो मिक्स मखाने का था उसी के साथ हम इसको डाल के अच्छे से कर लेते हैं हल्का सा मिक्स। यहाँ पर आप देख सकते हैं बादाम को मैंने दरदरा सा पीसा है क्योंकि थोड़ी बहुत मोटी रहेंगी तो खाने में भी अच्छी लगेंगी और टेस्ट भी बढ़िया आएगा। तो यहाँ पर सारी चीज़ों को मैंने बढ़िया से पीस लिया है। अच्छे से हाथ से थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं। आप देख सकते हैं इस तरीके से हमें इनको पीसना है, थोड़ा मोटा ही। तो सारी चीज़ें मेरी अच्छे से पीस के तैयार हो गई हैं। अच्छे से मिक्स करके इसको हम रख देते हैं साइड में और हमारी नेक्स्ट तैयारी हम करते हैं। फिर से हमने गैस पे वहीं कढ़ाई को रख दिया है थोड़ा सा पहुँच के और अब हम इसमें डालेंगे एक कप आटा। अगर आप ज़्यादा हलवा बनाना चाहते हैं तो आप दो कप दो कप आटा ले सकते हैं।
और यहाँ पर आप देख सकते हैं एक कप आटा मैंने डाल के अच्छे से इसको भूनना है हमें। अभी मैंने घी इसमें यूज़ नहीं किया है, बाद में हम इसमें घी डालेंगे तो बिना घी डाले ही हमें आटे को बढ़िया से भूनना है। आटे का हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा जब ये अच्छे से भुन जाएगा और बढ़िया सी किचन में से खुशबू महकने लगेगी। पड़ोसी भी आपसे पूछेंगे या फिर आपसे नहीं पूछेंगे तो खुद ही सोचेंगे कि आज तो किचन में कुछ अच्छा बन रहा है। यहाँ पर हमारा आटा एकदम अच्छे से बन के तैयार हो गया है। आपको देख रहा होगा कि आटे का हल्का सा कलर चेंज हो गया है, एकदम गोल्डन ब्राउन ये हो गया है। तो अब हम
हमने इसमें एक कप डाल दिया है घी। एक कप आटे के लिए एक कप मैंने घी लिया है। आप ज़्यादा भी ले सकते हैं, लेकिन ज़्यादा डालोगे तो आपको बाद में डालना, अभी आप ज़्यादा घी नहीं डालिएगा, बस इतना ही इसमें काफ़ी है। आप ऊपर से घी डाल सकते हैं बाद में जब हलवा बन जाएगा तो। तो यहाँ पर एक कप हमने घी डाल के अच्छे से आटे के साथ और फिर से थोड़ा सा आटे को और भून लेना है घी के साथ। तो यहाँ पर दो तीन मिनट तक हमें आटे को घी के साथ और अच्छे से भून लेना है। अब आप देख सकते हैं आटे के अंदर बिल्कुल भी कच्चापन नहीं रहा, एकदम बहुत ही बढ़िया से हमारा आटा भुन के तैयार हो गया है, एकदम बहुत ही बढ़िया से। तो आटे को मैंने एकदम अच्छे से भून के तैयार कर लिया है, कोई भी कच्चापन इसके अंदर नहीं रहा। इस तरीके का टेक्सचर हो जाएगा जब ये अच्छे से भुन जाएगा। आप देख सकते हैं कितने ज़बरदस्त हमारा आटा भुन के तैयार हुआ है घी के साथ। तो आटा हमारा भुन गया है। अब हमने जो मिक्सचर मखाने और बादाम का पीस के रखा था उसको डाल देते हैं, अच्छे से कर लेते हैं सारी चीज़ों को मिक्स और बढ़िया से इसे चला लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सारी चीज़ों को मैंने बढ़िया से मिक्स कर लिया है। जब मैंने मिक्स किया है तो हमारा टेक्सचर कुछ इस प्रकार से रहा है। तो सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। तो अब हमने जो गुड़ और पानी को मिक्स करके रखा था इसमें डाल देते हैं। अगर ये ठंडा हो गया है ज़्यादा तो आप इसे हल्का सा गर्म कर लीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे पानी को मैंने इसके अंदर डाल दिया है। थोड़ा सा पानी बच गया है, उसको हम बाद में डालेंगे। पहले थोड़ा थोड़ा करके डालते जाएंगे, मिक्स करते जाएंगे, डालते जाएंगे, मिक्स करते जाएंगे। इस तरीके से हमें प्रोसेस करने हैं। अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेना है और बढ़िया से इसे चलाते हुए हमें इसको पकाना है। थोड़ा सा और ज़्यादा हमें इसको नहीं पकाना क्योंकि सारी चीज़ें पहले से ही पक चुकी हैं। बस दो से तीन मिनट तक इसको पकाना है। अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने बढ़िया से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, हेल्दी, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद हमारा आटे का हलवा बन करके तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं कौन-कौन इस तरीके से हलवा बनाते हैं, मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। और मेरा हलवा कैसा बना और आपको कैसे, कौन सी चीज़ इसमें से सबसे अच्छी लगी वो भी कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं। तो यहाँ पर मैंने सारे हलवे को अच्छे से कर लिया है मिक्स, सारी चीज़ें आपस में बढ़िया से कंबाइंड हो गई है। आप देख सकते हो इस तरीके का इसका टेक्सचर रहता है। अब आप इसमें ऊपर से घी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, हेल्दी और इतना इजी हलवा बन करके तैयार हो गया है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अब हम गैस को बंद कर देते हैं और हलवे को एक दूसरे बर्तन में सर्व के लिए, सर्विंग के लिए निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक लिया है बर्तन सर्विंग बाउल, तो इसमें सारे हलवे को निकाल लेते हैं। तो देखने से ही आपको पता लग रहा होगा कि कितना टेस्टी और हेल्दी हमारा हलवा बना है। आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर कितना बढ़िया है। अगर आप इसमें घी डालना चाहते हैं तो आप ऊपर से थोड़ा सा घी डाल लीजिए, लेकिन मैं इसमें घी नहीं डालूँगी क्योंकि बच्चों को ज़्यादा घी पसंद नहीं है तो मैं इसको थोड़ा ड्राई सा ही रखूँगी। थोड़े से मैं इसमें बारीक कटे हुए बादाम डाल देती हूँ। अगर आप इसमें कोई और ड्राई फ्रूट डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं। यहाँ पर हमारा बहुत ही ज़्यादा हेल्दी, टेस्टी, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद हलवा बन करके तैयार हो गया है, वो भी गेहूँ के आटे से। गेहूँ के आटे का हलवा तो वैसे सभी बनाते हैं, लेकिन सबकी अपनी अपनी अलग स्टाइल होती है बनाने की और खाने की। तो यहाँ पर मैंने कुछ इस तरीके से ये इस हलवे को बनाना बताया है। आई होप आपको मेरा आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो में कोई भी चीज़ अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अपने फैमिली फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करें। फिर मिलूँगी ऐसी ही एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you watching for my video.